अब हम strain energy store in a beam due to bending हम देखेंगे। देखिए हमने अभी तक क्या देखा है, हमने देखा strain energy stored due to gradually applied load, strain energy store in a body due to sudden applied load, strain energy store in a body due to impact, strain energy store in a body due to shear stress. अब हम देख रहे हैं strain energy store in a body due to bending. तो देखिए आपको एक यहाँ पे बीम दिया हुआ है, यहाँ पे आपको एक बीम दिया हुआ है, तो हमें निकालना है कि इसके अंदर कितनी Strain Energy स्टोर होगी। इस बीम का ये एक न्यूट्रल एक्सिस है जिसको मैंने एन ए बोला है। हमने क्या करा, इस बीम में यहाँ पे एक छोटा सा सेक्शन लिया, इसको मैंने नाम दिया सी सी डैश, इसको मैंने नाम दिया डी डी डैश। इस न्यूट्रल एक्सिस से वाई दूरी पर मैंने एक लेयर लिया है। इस लेयर की ये जो चौड़ाई है उसको मैंने क्या बोला है, डी वाई बोला है। इस लेयर का यहाँ से जो, इस लेयर की जो लेंथ है उसको मैंने डी एक्स बोला है। इस लेयर का यहाँ से जो डिस्टेंस है उसको मैंने एक्स बोला है। इस लेयर को मैंने एक नाम दे दिया, that is E F G H. ठीक, ये देखिए अभी आप ये फ्रंट व्यू में देख रहे हैं, अगर आप इसी बीम को साइड व्यू में देखेंगे तो ये बीम आपको इस तरीके से नजर आएगी। साइड व्यू में आपको ये जो लेयर है इस तरीके से दिखेगी। इस साइड से देखेंगे तो इस लेयर की ये जो विड्थ है उसको मैंने बी बोला है और ऊपर जो विड्थ है उसको मैंने बी डैश लेके चल रहा हूं। तो हमें क्या निकालना है कि ये बीम में टोटल Strain Energy कितनी स्टोर होगी। तो हम Strain Energy स्टोर का फॉर्मूला जानते हैं। Strain energy store in a body का फॉर्मूला क्या होता है, sigma square upon two E into volume होता है। ये हम इसका डेरिवेशन हम पहले कर चुके हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, ये जो लाल वाला आपको वॉल्यूम नजर आ रहा है जिसकी की लेंथ कितना है डी एक्स है, इसमें हम Strain Energy स्टोर निकाल लेंगे। डी एक्स लेंथ पे जो वॉल्यूम आपको नजर आ रहा है इसमें कितना Strain Energy स्टोर होगा वो निकाल लेंगे। तो डी एक्स लेंथ का आ जाएगा। तो हमको फिर क्या करना पड़ेगा, टोटल लेंथ जो एल है इस पे टोटल Strain Energy कितनी स्टोर होगी ये भी आपका निकल के आ जाएगा। ठीक, ये जो आपको एरिया नजर आ रहा है यहाँ पे bending मोमेंट कितना लग रहा है इस एरिया में, that is M. तो उस bending मोमेंट के कारण इस एरिया पे स्ट्रेस कितना आ रहा है, that is sigma. ठीक, अब हम अपना डेरिवेशन चालू करते हैं। तो देखिए हम जानते हैं strain energy of a small volume, ये स्मॉल वॉल्यूम है जो लाल वाला जिसका ये फ्रंट व्यू और ये साइड व्यू है। स्मॉल वॉल्यूम कितना है, d x into d y into B है इसका वॉल्यूम रेड वाले का।
देखिए डी एक्स इसकी लेंथ है, डी वाई इसकी चौड़ाई है और बी क्या इसकी विड्थ है जो आपको यहाँ पे नजर नहीं आ रही है। ये बी आपका इस तरीके से यहाँ पे विड्थ है, it is B, it is B, ठीक। तो यहाँ से साइड से देखने पर बी आपको इस तरीके का नजर आएगा। तो strain energy of the small volume, small volume मैंने क्या लिया है, d x into d y into B लिया है, that is stress on E F G H का whole square upon two E into volume of B into d x into d y. अब देखिए हम इसको लिख, लिख सकते हैं स्ट्रेस मतलब that is sigma square upon two E into volume of B into d x into d y, ठीक। अब देखिए सिग्मा, सिग्मा क्या है, bending स्ट्रेस है। हम bending Equation जानते हैं, that is M by I equal to sigma by Y. तो सिग्मा की ये जो वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं, इस लेयर के ऊपर मैंने आपको बताया कि bending मोमेंट कितना लग रहा है, that is M लग रहा है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा sigma is equal to M by I into Y. तो सिग्मा की जगह मैंने वैल्यू पुट कर दिया, that is M by I into Y, इसका मैंने क्या करा, होल स्क्वायर कर दिया। तो देखिए ये जो लाल वाला आपको हिस्सा नजर आ रहा है जिसका कि फ्रंट व्यू ये है, साइड व्यू ये है, इसमें Strain Energy इतनी स्टोर होगी। तो देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं डी यू लिख सकता हूँ। D U is equal to M square upon two E I square into B into Y square d x into d y. हमने लेंथ कितना लिया है, डी एक्स लेंथ पे पहले मैं Strain Energy निकाल रहा हूँ। तो देखिए हमको Strain energy d x length पे अगर निकालना है तो मैं इसको क्या करूंगा, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई मैंने कर दिया। तो सिंप्लीफाई करने पर क्या हो गया, मैं डी एक्स को यहाँ ले आया, डी एक्स को मैं इधर ले आया, ठीक। और यहाँ पे क्या बचेगा, B Y square d Y बचेगा। तो डी एक्स लेंथ पे जो Strain Energy स्टोर होगी वो इतना होगी, ये छोटी सी लेंथ पे जो Strain Energy स्टोर होगी, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे और ये जो कांस्टेंट वैल्यू रहेगी मैं उसको बाहर ले लूंगा, इसको मैं बाहर ले लूंगा। तो इससे देखिए आपकी strain energy store in a body आपको निकल के आ जाएगी। अब देखिए मैंने इसको इंटीग्रेट कर दिया तो टोटल Strain Energy जो dx length पे स्टोर होगी वो आपकी निकल के आ जाएगी। तो आप जानते हैं integration of Y square B into D Y क्या होता है, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बराबर होता है। तो देखिए Y square B into D Y को मैंने क्या लिख दिया, आई लिख दिया। आई से यहाँ पे आई स्क्वायर है तो एक आई आपका कट जाएगा, तो डी एक्स लेंथ पे जो टोटल Strain Energy स्टोर होगी वो कितनी होगी, M square upon two E I D x होगी। डी एक्स लेंथ पे जो टोटल Strain Energy स्टोर होगी वो आपकी कितनी होगी, M square upon two E I into D X. लेकिन हमको तो एल लेंथ पे निकालना है, तो डी एक्स की जगह मैं क्या लिख दूंगा, एल लिख दूंगा, तो total strain energy store in the body निकल के आ जाएगी। वो कितनी आ जाएगी, that is M square L upon two E I. तो ये जो फॉर्मूला है वो डी एक्स लेंथ पे जो Strain Energy स्टोर होता है उसके लिए फॉर्मूला है। डी एक्स की जगह आप एल लिख देंगे तो आपको total strain energy store in a body आपकी निकल के आ जाएगी ड्यू टू bending. उसका फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, M square L upon two E I.